क्या अखिलेश ने इस बार mainpuri भी गवा दिया? योगी का एक दांव और karhal भी हो जाएगा भगवा। Mulayam अखिलेश का गढ़ मानी जाने वाली karhal सीट पर तगड़ा सस्पेंस बरकरार है। बीजेपी इस सीट को कैसे भी करके इस बार सपा से हथियाने की कोशिश में लगी है। वहीं समाजवादी पार्टी के लिए अपनी यहां साख बचा पाना प्रतिष्ठा का सवाल बना हुआ है। सपा के अब तक के इस अभेद्य किले में पार्टी के प्रत्याशी तेज प्रताप सिंह यादव को उनके फूफा अनुजेश सिंह यादव से चुनौती मिल रही है। सपा और भाजपा के बीच यहां लड़ाई है तो सिर्फ जीत हार का अंतर कम करने की। परिणाम क्या रहेगा चुनाव आयोग 23 नवंबर को बताएगा, लेकिन अधिकतर मतदाताओं के लिए अभी से तस्वीर स्पष्ट है। साल 2022 के बाद हुए चुनावों में यहां से सपा ही लगातार जीत रही है। 2022 में भाजपा के टिकट पर सोबरन सिंह जीते थे। बाद में सोबरन समाजवादी पार्टी में आ गए और लगातार तीन चुनाव जीते। 2022 में अखिलेश यादव सड़सठ हजार से ज्यादा मतों से जीतकर karhal से विधानसभा में पहुंचे। उनके सांसद बनने के बाद इस सीट पर Upchunav हो रहा है। karhal के ग्रामीण इलाकों में राजनीतिक माहौल ज्यादा गरमाया हुआ मिला। बीजेपी प्रत्याशी अनुजेश घोषी हैं, इसलिए घोसी उपजाति के यादव उनकी ओर जा रहे हैं। इस बार जीत हार का अंतर उतना नहीं रहेगा जितना पहले के चुनावों में रहता था। यहां के स्थानीय लोग लगातार इस तरह के दावे कर रहे हैं कि लड़के की शादी में फूफा जिस तरह से विघ्न डालते हैं पर उससे शादी खत्म नहीं होती, ठीक उसी तरह तेज प्रताप के फूफा अनुजेश चुनाव में उनके लिए विघ्न तो डाल रहे हैं, पर यहां लड़ाई सिर्फ जीत हार के अंतर को कम करने की है, अपने अपने मत प्रतिशत को बढ़ाने की है। अब आपको चलते चलते ये भी बता देते हैं कि karhal में कौन-कौन प्रत्याशी इस बार चुनावी मैदान में हैं। समाजवादी पार्टी से हैं तेज प्रताप सिंह यादव, भारतीय जनता पार्टी से अनुजेश सिंह यादव ने दांव ठोका है, वहीं बहुजन समाज पार्टी से अवनीश कुमार शाक्य हैं मैदान में। जातिगत आंकड़ों की अगर बात की जाए तो यादव यहां पर 1.25 लाख, शाक्य 35,000, क्षत्रिय 30,000, जाटव 30,000, ब्राह्मण 18,000, पाल 18,000, मुस्लिम 15,000, लोधी 13,000 हैं। कुल मतदाता हैं 3,82,378, जिनमें पुरुष हैं 2,07,457, वहीं महिलाओं की संख्या 1,74,917 है। फिलहाल दोस्तों नतीजे और रुझान जो भी हैं वो हम आप तक यूं ही अनफिल्टर्ड तौर पर पहुंचाते रहेंगे, इसलिए आप VK News Uttar Pradesh के साथ यूं ही लगातार जुड़े रहें।
VK News Uttar Pradesh, Uttarakhand, सच का सारथी।